नमस्कार GS Galaxy में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आइए जो है NCERT HISTORY की क्लास सेवेंथ की हम लोग सीरीज जो कर रहे हैं उसमें चैप्टर नंबर 3 पे हम लोग हैं। उद्देश्य ये है कि NCERT के जो भी चैप्टर्स हैं एक बार आप लोग का करा दिया जाए। प्लेलिस्ट में इसे आप लोग जा कर के वहाँ से भी कवर कर सकते हैं। GS Galaxy जो है हम लोग का ऐप लॉन्च हो चुका है, वहाँ पर नोट्स ऑलरेडी जो है फ्री स्टडी मटेरियल के सेगमेंट में ऑलरेडी ये सारे जो पीपीटी पे जिस पे मैं पढ़ा रहा हूँ ये वहाँ पे ऑलरेडी अपलोडेड है, तो आप लोग वहाँ से जा करके इसका पीपीटी ले सकते हैं। इन सारे लेक्चर्स को वहाँ पर भी ऐड कर दिया जाएगा, तो वहाँ पर भी एक सीरीज में आप लोग देख सकते हैं। इसके अलावा कई सारी जो पेड क्लासेस हम लोग के ऐप पे चल रही हैं, जैसे ऐप को प्रमोट करने के लिए IAS PCS प्री बैच किया जा रहा है, केवल निन्यानवे रुपये में किया जा रहा है। इस बैच को आप लोग जो है वो एक निन्यानवे रुपये ऑलमोस्ट फ्री अमाउंट कर सकते हैं, इसे परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा history optional जो हम लोग का one of the most premier batch है वो चल रहा है, उसे अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आपका history optional है, वहाँ से आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए जो है अभी जो हम लोगों के बातचीत का दायरा होगा वो क्या होगा, वो क्लास सेवेंथ का जो चैप्टर नंबर 3 है, चैप्टर नंबर 3 का टाइटल क्या है, दिल्ली के जो सुल्तान हैं उन पे हम लोग चर्चा किया जाएगा। तो तोमर और चौहान के राज्यकाल में जैन व्यापारी जो हैं वो रहते थे और मंदिरों का इन लोगों ने निर्माण करवाया हुआ था। टेम्पल इकोनॉमी लास्ट जो वीडियो रिकॉर्डिंग थी उसमें चैप्टर नंबर 2 में मैंने आप लोग को बताया हुआ था कि सामंतवाद की प्रथा रहती है और सामंतवादी प्रथा के दौर में मंदिर अर्थव्यवस्था का एक कॉन्सेप्ट चल रहा था, टेम्पल इकोनॉमी का एक कॉन्सेप्ट चल रहा था। मंदिर जो रहते हैं वो बहुत ही समृद्ध रहते हैं और इसी दृष्टिकोण से महमूद गजनवी का भारत पे अटैक हुआ था। राजपूत एज जो है वो नागर कह सकते हैं कि आ, मंदिर स्थापत्य की तीन कला है, नागर शैली है, बेसर शैली है, द्राविड़ शैली है। तो नागर स्थापत्य कला के चरमोत्कर्ष को ये दर्शाता है। तो कह रहे हैं कि दहली वाल दिल्ली को क्या कहा जाता था, दहली वाल कहे जाते थे। और यहाँ से तेरहवीं शताब्दी में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुआ। तेरहवीं शताब्दी मीन्स की 1206 ईस्वी में दिल्ली सल्तनत में कुल 5 वंश हैं। तो 5 वंश में कौन सा वंश स्थापित हुआ भाई? तो दिल्ली सल्तनत में सबसे पहले कौन सा रहता है? सबसे पहले गुलाम वंश रहता है, स्लेव डायनेस्टी रहता है। फिर दूसरा कौन सा रहता है? दूसरा खिलजी वंश रहता है।
तीसरा कौन सा है? तो तीसरा जो है वो तुगलक वंश है, तुगलक डायनेस्टी है। चौथा जो है वो सैयद वंश है और पांचवा जो है वो लोदी वंश है। Slave dynasty, Khilji dynasty, Tughlaq dynasty, Sayyid dynasty and Lodi dynasty. तो आइए जो है ये दिल्ली सल्तनत के बारे में हम लोगों को कहाँ से पता चलता है। सोर्सेस में मैंने बताया हुआ था कि लिटरेरी सोर्सेज भी है, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज भी है। यहाँ पर जो मिडाइवल हिस्ट्री में है, इतिहास लेखन की परंपरा शुरू हो चुका था। कल्हड़ की जो राज तरंगिणी रहती है, कल्हड़ की राज तरंगिणी से इसके बारे में जो है हम लोगों को चर्चा मिलता है। अब इस तरीके से क्या है, इस तरीके से अभिलेख हैं, सिक्के हैं और स्थापत्य के माध्यम से भी काफी ज्यादा सूचनाएं जो है वो मिलती हैं। इसके साथ साथ जो है यहाँ के जो शासक रहते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ किंगशिप को धारण करते थे, एक देवत्व का उनका अपना कॉन्सेप्ट चलता था। इसमें आगे चल करके आप बलबन को देखेंगे, बलबन ने कौन सी उपाधि धारण किया हुआ था, तो बलबन ने जिल्ले इलाही की उपाधि जो है वो धारण किया हुआ था। पैट्रियार्कल बेस्ड सोसाइटी रहता है, पितृसत्तात्मक समाज रहता है। गुलाम वंश में एक गुलामों का दौर चल रहा है। मोहम्मद गौरी के तीन गुलाम रहते हैं, उनके अपने कोई पुत्र नहीं रहते हैं। यालदौज रहते हैं, कुबाचा रहते हैं और ऐबक रहते हैं। ऐबक का गुलाम जो है इल्तुतमिश रहता है, बाद में चल करके वो उनका दामाद बनता है। इल्तुतमिश ने 40 योग्य गुलामों का एक दल बनाया था जिसे तुर्काने चहलगानी कहा जाता था। अब इल्तुतमिश के ही समय में क्या होता है, इल्तुतमिश ने सबसे योग्य अपने संतान को सत्ता ट्रांसफर करने के बारे में सोचा था और उसने रजिया को जो है वो सत्ता, अपनी पुत्री को जो है वो सत्ता हस्तांतरित किया। इस तरीके से रजिया क्या होती है, थोड़ा सा अप एंड डाउन आता है, उसके साथ रजिया जो है वो दिल्ली सल्तनत की प्रथम महिला सुल्तान बनती है। तो मिन्हाज सिराज रहते हैं। मिन्हाज सिराज ने क्या कहा, मिन्हाज सिराज का कहना है कि उसके सारे पुत्रों में रजिया जो रहती है वो सबसे सक्षम रहती है और सबसे योग्य शासिका रहती है। तो इस तरीके से जो आ, पुत्र को जो सत्ता हस्तांतरण होता था उसमें रजिया महिला रहती हैं, ये एक अपवाद के रूप में रहती हैं। हिंदू धर्म में आप देखेंगे तो आ, वारंगल के जो काकतीय रहते हैं वहां पर रुद्रम्मा देवी जो है महिला शासिका के रूप में रहती हैं। देन आफ्टर चालुक्यों में जो वन थर्ड वो रहती हैं, शासिकाएं रहती हैं, शासक रहते हैं, वो महिलाएं रहती हैं। कश्मीर के इतिहास में महारानी दिद्दा का उल्लेख एक महिला शासिका के रूप में आप लोगों को मिलेगा।
तो आइए अब आगे बढ़ते हैं और कह रहे हैं कि दिल्ली सल्तनत का विस्तार, ये गैरिसन शहर एक की वर्ड्स है और ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो कह रहे हैं आरंभिक वर्षों में दिल्ली के सुल्तानों का शासन जो है, गैरिसन का मतलब क्या होता है, ऐसा शहर जिसमें सेना की टुकड़ियां रहती हों या रक्षक सैनिकों का एक शहर के रूप में, या किलेबंद शहर जो फोर्टिफाइड सिटी होते हैं उनको गैरिसन शहर के रूप में देखा जाता है। अब कह रहे हैं कि भीतरी सीमाओं में इनका विस्तार कैसे होता है। कुतुबुद्दीन ऐबक रहते हैं, वो कंसोलिडेट नहीं कर पाए थे, चार वर्ष तक ही शासन किए, ही ruled only four years since the 1206 to 1210, and then after he ruled on the Gangetic Doab region but could not consolidate uh, this area. When after uh, it was the Iltutmish who succeeded after Aibak and he is regarded as the real founder of the Delhi Sultanate. और इस तरीके से वो क्या करते हैं, इस तरीके से वो उत्तर भारत के क्षेत्र पर अपना एक सुसंगठित शासन जो है या कंसोलिडेटेड जो है एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम जो है स्थापित करते हैं। बलबन भी रहता है, बलबन भी उस पर कंट्रोल बनाए रखता है। खिलजी रहते हैं, खिलजी ऐसे पहले शासक रहते हैं जिन्होंने कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। Khilji, Alauddin Khilji was the first ruler या he was the first medieval history king या लीडर्स या military commanders who led the military expeditions over the southern India. तो ध्यान देने योग्य बात यह है कि अलाउद्दीन खिलजी जलालुद्दीन खिलजी के भतीजा रहते हैं और जलालुद्दीन के शासनकाल में ही उन्होंने देवगिरी पे आक्रमण किया था। तो इस तरीके से दक्षिण भारत तक जो है गुलाम वंश से जो परंपरा चल रही है साम्राज्य विस्तार की, वो खिलजी वंश में जो है वो साउथ इंडिया तक ये जो है एक्सपेंशन कर लेते हैं। अब खिलजी और तुगलक में क्या अंतर रहता है भाई कि खिलजी ने बस केवल उनको जीता लेकिन डायरेक्टली उनको एनेक्स नहीं किया था, अपने साम्राज्य में मिलाया नहीं था। इन्होंने क्या किया, तुगलक ने जो है इनका अपने साम्राज्य में विलय किया और इस तरीके से एक बृहद क्षेत्र पे इनका साम्राज्य विस्तार हो जाता है। आगे कह रहे हैं कि मस्जिद जो है यह अरबी का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है ऐसा स्थान जहां मुसलमान अल्लाह की आराधना में सजदा करते हैं। तो मक्का पश्चिम की ओर पड़ता है तथा मक्का की दिशा को क्या कहा जाता है, ये सब थोड़ा सा आप लोग को ध्यान देना चाहिए। कभी ये क्या कर सकते हैं, यूपीएससी में ये कभी स्टेटमेंट बना सकते हैं।
जब इस तरीके के स्टेटमेंट बनते हैं, ध्यान दीजिएगा, उस समय जो कहा जाता है ना दिन में तारे दिख जाना, तो आप लोगों को भी कुछ वैसा ही होता है। लगता ही नहीं है कि ये इस दुनिया का प्रश्न है या कहाँ से पूछा गया है। क्यों? क्योंकि पेज बाय पेज आप लोगों को या किसी को भी NCERT याद नहीं हो सकता है। तो यहाँ पर जब आप लोगों को एक पिन पॉइंट दिया जाता है कि इस पे आपको सेंटर करना है, फोकस करना है, वहां से आप जो है अपने आप को रिवाइव करना शुरू करते हैं। मोट की मस्जिद जो है सिकंदर लोदी के जो मंत्री रहते हैं उनके द्वारा बनवाया गया था, ये भी इंपॉर्टेंट है। आगे कह रहे हैं कि खिलजी तथा तुगलक वंश के अंतर्गत प्रशासन और समेकन नजदीक से एक नजर। आरंभिक सुल्तान जैसे इल्तुतमिश अपने गुलाम को सूबेदार नियुक्त करते थे और इन गुलामों को बंदगा कहा जाता था। गुलामों का एक विभाग जो है किसने स्थापित किया था? तो ये फिरोज शाह तुगलक रहते हैं। फिरोज शाह तुगलक ने गुलामों का एक विभाग दीवाने बंदगान स्थापित किया था। आगे कह रहे हैं खिलजी और तुगलक शासक जो हैं वो बंदगाह का इस्तेमाल करते थे। इसके साथ जो है आ, सूबेदार के रूप में करें सेनानायकों के इलाकों को इक्ता व्यवस्था, ये सूबेदार कर सकते हैं, टेक्निकली जो है गलत है। इनके काल में जो है सल्तनत काल में प्रोविंस क्या था? Province was known as the iqta and the head of the iqta या head of the province it was called iqtadar, उन्हें इक्तादार कहा गया। अब कह रहे हैं ये इलाके क्या कहलाते थे भाई? इक्ता कहलाते थे और इन्हें संभालने वाले अधिकारी इक्तादार या मुक्ति कहे जाते थे। तो इनके अधिकारी को इक्तादार या मुक्ति कहा जाता था। अब आगे कह रहे हैं कि राजस्व का हिसाब लेने के लिए राज्य द्वारा लेखा अधिकारी नियुक्त किए जाते थे और किस कितने तरह के कर होते थे, तो कर जो है वो अन्य प्रकार के भी होते हैं। यहाँ पे तीन प्रकार के कर दिया गया है। जैसे अगर इस्लामिक विधि से कहा जाए तो इस्लामिक विधि विधि से चार कर होते थे। खराज होता था, खुम्स होता था, जजिया होता था और जकात होता था। तो सारे गैर इस्लामिक करों को समाप्त करके ये कौन रहता है? ये वही जो है फिरोज शाह तुगलक रहते हैं जिन्होंने बस केवल चार इस्लामिक करों को स्थापित किया था। एडवांस क्लास में आऊंगा, वहां पे आप लोग को बताऊंगा कि ये जजिया क्या होता था, खुम्स क्या होता था, खराज क्या होता था। तो कर यहाँ पे तीन प्रकार का दिया गया है। कृषि कर को खराज कहा जाता था। मवेशियों पर कर और घरों पर कर किसने लिया था भाई? ये अलाउद्दीन खिलजी ने लिया था। किसने लिया था ये? अलाउद्दीन खिलजी ने लगाया था। अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक रहते हैं, ये अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक रहते हैं। भारतीय इतिहास में सबसे ज्यादा 50% इन्होंने भू राजस्व कर लिया हुआ था। उसके बाद अंग्रेज ही रहते हैं जो इतना ज्यादा वो कर लेते हैं। सबसे ज्यादा मंगोलों का आक्रमण अलाउद्दीन खिलजी के समय में हुआ था, ये भी क्वेश्चंस के रूप में पूछा गया है। और कह रहे हैं कि अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक दोनों ने जो है इन मंगोल आक्रमणों का डट कर सामना किया था। फिर आगे बढ़ रहे हैं और क्या कर रहे हैं कि अलाउद्दीन खिलजी ने एक विशाल अस्थायी सेना खड़ी किया हुआ था, एक परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी इन्होंने खड़ा किया हुआ था। और इसके साथ साथ उन्होंने क्या किया था, सीरी नामक एक नया गैरिसन शहर भी बनाया था। तो दिल्ली कई बार उजड़ा और कई बार बसाया गया है। इसमें जो सीरी फोर्ट है, अगर दिल्ली आप लोग विजिट किए होंगे या आइएगा तो जाइएगा, तुगलकाबाद हुआ, देन आफ्टर जो ये सीरी फोर्ट हुआ, देन आफ्टर जो है जो पुरानी दिल्ली है उसे देख सकते हैं लाल किला के रूप में। तो ये दिल्ली सात बार उजड़ा और सात बार बसाया गया है, जिसमें सीरी को किसने, अलाउद्दीन खिलजी ने जो है इस्टेब्लिश जो है वो किया हुआ था। बाकी ये मुद्दा तो मैंने बता ही दिया कि 50% ये लोग टैक्स लेते थे। अलाउद्दीन खिलजी जो है प्रशासनिक रूप से एक बहुत ही सफल शासक के रूप में रहता है and he is regarded for their market control policy. मूल्य नियंत्रण व्यवस्था के तहत इसको मुख्यतः जाना जाता है। तो इस प्रकार से क्या है, अलाउद्दीन खिलजी की जो मार्केट कंट्रोल पॉलिसी रहती है, इसमें कैंटीन सिस्टम से तुलना कर सकते हैं, पशुओं पर दाग लगाने की जो प्रथा रहती है, सैनिकों का जो हुलिया मेंटेन करने का सिस्टम रहता है, ये सारी चीजें जो है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा इंट्रोड्यूस किया जाता है। इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो ये अलाउद्दीन खिलजी ही रहते हैं जिन्होंने क्या किया था, जिन्होंने भूमि की पैमाइश करवाया था, लैंड मेजरमेंट करवाया था। और बिस्वा क्या रहता है, बिस्वा जो है भूमि के पैमाइश की इकाई रहता है। तो कह रहे हैं सबसे पुराने शहर दिल्ली एक कुना को क्या है, कोई निवासियों से खाली करवाकर वहां पर सैनिक छावनी के रूप में इन्होंने स्थापित किया हुआ था। और क्या है, और कुछ एडिशनल टैक्सेस जो है इनके द्वारा लिया जाता था। इनके कुछ सोशल रिफॉर्म रहते हैं, जैसे सामाजिक उत्सवों पर ये प्रतिषेध लगाते हैं, मदिरा पान पर प्रोहिबिशन ऑन अल्कोहल करते हैं, मदिरा पान पे जो है प्रतिबंध लगाते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है, ये अलाउद्दीन खिलजी के इनिशिएटिव्स रहते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक का समयकाल 1325 से 1351। Muhammad bin Tughlaq ruled since 1325 to 1351। और ऐसे में क्या होता है, उन्होंने टोकन करेंसी चलाया था, उन्होंने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था। तो मोहम्मद तुगलक द्वारा उठाए गए जो प्रशासनिक कदम रहते हैं वो क्या रहते हैं, बेहद ही सफल रहते हैं। और कश्मीर पर उसका आक्रमण जो रहता है वो पूरी तरह असफल रहता है। मोहम्मद बिन तुगलक को पांच उसकी महत्वाकांक्षी योजनाओं के लिए जाना जाता है। दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि करता है, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन करता है, राजधानी परिवर्तन करता है, खुरासान अभियान करता है और कराचिल अभियान करता है। आगे कह रहे हैं तुगलक वंश के बाद दिल्ली तथा आगरा पर सैयद तथा लोदी वंश का राज्य रहा और वहीं दूसरी ओर बंगाल, मालवा, गुजरात, राजस्थान, बंगाल, मालवा, गुजरात, राजस्थान तरह तथा पूरे दक्षिण भारत में स्वतंत्र शासक उठ खड़े हुए थे। तो उदाहरण यहाँ पे क्या दे रहे हैं, कह रहे हैं शेर शाह सूरी जो रहते हैं वो बिहार में अपने चाचा के एक छोटे से इलाके का प्रबंधक रहता है और आगे चल करके मुगल सम्राट हुमायूं को चुनौती देता है। और शेर शाह सूरी जो है अफगान मुस्लिम रहते हैं। मुस्लिम जो समाज रहता है वो जाति विहीन समाज रहता है, बट नस्ली श्रेष्ठता के आधार पर, सिद्धांत पे आधारित रहता है। ईरानी ग्रुप, तिरानी ग्रुप जो रहते हैं वो श्रेष्ठ नस्ल के मुस्लिम के रूप में कंसिडर किए जाते थे। और ये अफगानी जो मुस्लिम हैं इनको जो है, या खिलजी हैं, इनको लोअर क्लैन ऑफ मुस्लिम्स के रूप में कंसिडर किया जाता था। तो ये लोदी, इसीलिए आप देखेंगे कि लोदी जो है एक निम्न मुस्लिम के रूप में जो है वो देखे जाते थे। इसीलिए बहलोल लोदी के द्वारा अफगान समानता का सिद्धांत लाया गया था। तो वही अफगान जो है वो शेरशाह सूरी हैं और इन्होंने मुगलों की सत्ता को बेदखल किया, इनको हुमायूं को कन्नौज के युद्ध में, चौसा के युद्ध में पराजित किया। और इस तरीके से क्या होता है, इस तरीके से सूर वंश की स्थापना करते हैं। तो सूर वंश के साथ ही फिर आप देखेंगे हुमायूं आते हैं और फिर से वो रीस्टेब्लिश करते हैं। तो आगे की कहानी जो है वो मुगल वंश शुरू हो जाता है। तो चलिए स्टूडेंट, बिना देर किए, चैप्टर में कुछ भी ऐसा नहीं है, पीपीटी पे पढ़ाने का उद्देश्य है कि यहाँ से कुछ भी आपका छूटता नहीं है। मीन्स कि ये गैरिसन सर जो अभी आपको मैंने बताया या और भी जो छोटे-छोटे कीवर्ड्स हैं वो सारे आप लोगों के सामने रहते हैं और उसको एक्सप्लेन, एक्सप्लेन जो है और थॉरोली जो है वो कर दिया जाता है। तो ठीक है स्टूडेंट, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। All the best, thank you.